भारतिय उद्देव जगत के पूरे विश्व के एक सम्मानिय उद्देव जग रहे टाटा समू का नित्रुतों करना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है परंक उन्होंने टाटा समू का नित्रुतों ऐसे समय में समाला जब टाटा समू को अलेक प्रकार के परिवर्तन करने जरूरी था अधारिय पूर्वक बारीकी से अध्यान करकर टाटा समू के सारे उद्योगों को और काम करने की पद्धती को दोनों को उन्होंने परिवर्तित किया और पहले की परा आज भी टाटा समू भारत के उद्योग जगत में एक द्रूव तारा बनकर है उसमें रतन टाटा जी का बहुत बड़ा लोगदान है देश के अंदर सूचिता के साथ अपने उद्योगों का अपने समू का विकास करना देश के सारे काइबे कानून और रिल्स रगिलेशन इसका पून अतर पालन करते हुए अपने उद्देप समू को प्रमुक स्थान पर बनाये रखना और इसके साथ-साथ अपने ट्रस्ट के माध्यम से देश की सभी समस्याओं का समयदान करकर एक अच्छा समाज बनाने का प्रयास भी करना चाहे अनुसंदान का क्षेत्र हो, चाहे मनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे एग्जुकेशन का क्षेत्र हो, चाहे कैंसर को, कैंसर के इलाज की सारी सुवुदाओं को देश के हर इस्से में पहुचाना हो, वतन ताता जी के लिटूटे में ताता समून ने इसको बहुत अच् करकर दिखाया है आज सिर्वतन ताता जी हमारे साथ में रहे हैं परंतु उने जो लेगसी छोड़ कर जा रहे हैं वो लंबे समय तक दीज के अध्योगीक शेत्र में काम करने वाले नितू तो करने वाले सभी लोगों के लिए पत बरसक बनेगी रास्ता बताती रहेगी इसका मुझे बरोसा है मैं आज इस्वर से प्राक्ना करता हूं कि उनकी आत्मा को परमसांती अरपन करने का काम करें